नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की वीडियो में हम Glide Typing के बरे में जानेंगे Glide Typing इस मैठड में हमें अपनी उंगलियों को सिर्फ मोबाइल के कीबोर्ड में फिराना होता है और टाइपिंग होती चली आती है दोस्तों, आज के इस युग में हम सब भी WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube का यूज़ करते हैं और बहुत सारी information या बातों को लिख कर भीजते हैं जनरली हम लोग क्या होता है? कि लिखने के लिए एक एक word को ऐसे दबादबा की टाइप करते हैं इसमें हमारा बहुत सारा time बेस्ट हो जाता है यदि आप आपकी typing speed को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें glide tapping को सीखना होगा glide tapping बहुत easy है, इसमें सिर्फ आप उंगलियों को अपनी ऐसे फिराएंगे और particular word लिखता चले आगा लेकिन दोस्तों glide tapping करने के लिए आपको थोड़ी सी practice करनी होगी आप प्रते दिन एक दो मिनट भी practice करें तो आप आसानी से कुछ दिन में इसके master बन जाएगे दोस्तों glide tapping करने के लिए आप अपने mobile में Google Indic Keyboard या Gboard इंस्टॉल कर लिए जगा वैसे आपके mobile जो default keyboard होता है उससे भी tapping हो जाती है तो आएए चलते हैं screen के और हम Gboard में start करते हैं दोस्तों Gboard आपको प्ले स्टॉर में मिल जाएगा यहां से आप इसे install कर लिजेगा इसके बाद दोस्तों आप इसे open कर ले और यहां जहां glide tapping लिखा हुआ है WhatsApp open करते हैं जिस भी contact को हम संपर करना चाते हैं वहां जाते हैं Message में जाएए अब हम लिखते हैं तुम क्या कर रही हो तो simply जो word है तुम TUM हम उसके उपर glide करेंगे यह देखिए यह लिख गया तुम इसके बाद हम लिखेंगे क्या तो हम KYA पर glide करेंगे यह देखिए क्या इसमें आपको space देने की ज़रूरत भी नहीं है यह automatically space ले लेता है कर R A H I रही हो आपको word में जो character हो सिर्फ उनको target करना है और typing होती चड़ी जाएगी अब हम लिखते हैं कि क्या तुमने खाना खा लिया क्या T U M तुमने देखिए यहाँ पर suggestion भी आते हैं यदि आपका word गड़बड हो जाए तो आप यहाँ उपर से select कर सकते हैं ठीक है खाना खा L I Y A लिया देखिए यह कितना easy है आपको सिर्फ उन words पर target करना है उन words पर उंगली फिरानी है जिनने आप लिखना चाहते हैं और यह लिखते चले आएंगे इस तरीके से आप glide tapping करके बहुत fast लिख सकते हैं आपको बस थोड़ा सा practice करनी होगी उसके बाद आप एकदब फटाफट करने लग जाएंगे उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको informative लगा होगा वर्ट्सप में पॉन्स को कैसे change किया जाता है उसके लिए ये left वाला वीडियो देखेगा और वर्ट्सप में किसी के status को secretly कैसे दिखा जाता है बगेर उसे पता चले उसके लिए ये right वाला वीडियो देखेगा चैनल पर नए हो तो like, share और subscribe जरूर करें Thank you so much